हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को बेबी डायपर बनाना बताएंगे। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही इजी है। इसको हर कोई बना सकता है, चाहे जिनको सिलाई करना आता हो या ना आता हो, हर कोई इस डायपर को बना लेगा। और बहुत ही कम्फ़र्टेबल सा डायपर भी है। अगर बच्चों को यूज़ करेंगी तो बहुत ही फिट रहेगा, बहुत ही फिट बैठेगा। तो इसके लिए मैंने पट्टियाँ दो कट की हैं। इसकी लंबाई मैंने रखी है पंद्रह इंच और चौड़ाई मैंने रखी है पाँच इंच। इस पाँच इंच की चौड़ाई में मैंने पंद्रह इंच की लंबाई के हिसाब से इस पट्टी को बिल्कुल सीधी कट की है। इसमें कोई भी कटिंग नहीं है, बिल्कुल सिंपल सीधी पट्टी है। और ये मैंने बेल्ट के लिए कपड़ा कट किया है। इसकी लंबाई मैंने रखी है बीस इंच और चौड़ाई इसकी तीन इंच है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा बेल्ट है उसको हम साइड में रखेंगे और ये वाला जो पार्ट मैंने कटा है, कट किया है उसकी साइज़ से मैंने ये एक पॉलीथीन कट की है और उसकी साइज़ से मैंने टू पीस कपड़े का भी कट किया है, क्योंकि इस कपड़े को थोड़ा मोटा बनाना होता है और पॉलीथीन तो ज़रूरी होती है, क्योंकि वाटरप्रूफ बनाने के लिए हमें पॉलीथीन का यूज़ ज़रूरी करना होता है। लेकिन पॉलीथीन हमें थोड़ा सॉफ्ट लगानी होती है, ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड हो, नहीं तो बच्चों के स्किन पे रैशेज़ आ जाएंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से इस कपड़े को डबल कर लिया है। नीचे की साइड मैंने डबल कपड़ा यूज़ किया है, आप चाहें तो सिंगल भी यूज़ कर सकती हैं। मैंने उसी तरह से इसको मोटा करने के लिए डबल कपड़ा यूज़ किया है। और देखिए अब मैंने इस तरह से कपड़े को रखा, बीच में मैंने पॉलीथीन लगाई है और इस तरह से हमें सिलाई लगा लेना है। चारों तरफ से हमें सिलाई लगा लेना है। और देखिए सिलाई लगाने के बाद जो भी इधर उधर कपड़ा और पॉलीथीन निकली हुई है उसे मैंने कट कर दिया है। अब मैंने सीधी सीधी पट्टियाँ कट की हैं, इसे मुझे इस पर सिलाई करना है। तो इस तरह से इन पट्टियों को रख लेना है दोनों साइड और इस पर एक एक सिलाई लगा लेनी है, क्योंकि हमें इसको पट्टी की तरह इसको फोल्ड करके सिलाई लगाना है। आप चाहें तो इसको उरेब पट्टी भी लगा सकती हैं, मैंने सीधे कपड़े की पट्टियाँ लगाई हैं। अब इसे सीधी साइड पलट करके इसे इस तरह से फोल्ड करके दो बार फोल्ड करके इस पर हमें सिलाई लगा लेना है, जिससे ये हमारे पाइपिंग की तरह हो जाएंगी। तो देखिए मैंने दोनों साइड तो पट्टियाँ लगा ली हैं, हमारा ये पूरा सीधा सा एक पार्ट तैयार हो चुका है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। इस तरह से हमें फोल्ड करके यूज़ करना होगा। तो पहले हम इसको साइड में रखेंगे। अब बेल्ट को बना लेंगे। तो बेल्ट को बनाने के लिए अभी हमें सेम उसी तरह से करना होगा। आप चाहें तो इसके अंदर पेस्टिंग पेपर भी चिपका सकती हैं या कोई भी मोटा सा कपड़ा लगा लें, लेकिन मैंने बेल्ट में कोई कपड़े का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि बच्चों की कमर पे थोड़ा हल्का फुल्का कपड़ा रहना चाहिए, ज़्यादा हार्ड नहीं बनाना होगा। तो सिंपल सा मैंने बस दोनों साइड से इस तरह से पट्टियाँ लगा करके हमें पाइपिंग बना लेना है। बहुत ज़्यादा मोटे कपड़े से बच्चों की स्किन पे रैशेज़ आएंगे, इसलिए मैंने इसके अंदर कुछ भी यूज़ नहीं किया। तो अब देखिए इस कपड़े को इस साइड फोल्ड करेंगे और सेम उसी पाइपिंग की तरह इसे भी हम सिलाई कर लेंगे। दोनों साइड की पट्टियाँ हम तैयार कर लेंगे। तो अब देखिए मैंने इसको बना करके तो तैयार कर लिया है और ये बेल्ट भी हमारा बन चुका है। अब इसको ज्वाइंट किस तरह से करना होगा, तो सबसे पहले हम बेल्ट को इस तरह से फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड, और बीच में हम एक मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर हमें इस तरह से मार्क कर लेना है।
और फिर ये वाला जो पार्ट है इसे भी हमें सेम उसी तरह से इस तरह से फोल्ड करना है और इस पर भी हमें मार्क कर लेना है। इसे हम इस साइड भी उतार लेंगे। अब देखिए हमने दोनों को इस तरह से मार्क कर लिया है। अब ये जो बेल्ट है उस बेल्ट को हम इस तरह से सीधा रखेंगे और ये वाला जो पार्ट है इस निशान को एक दूसरे से मिलाते हुए यहाँ इस तरह से रखेंगे और इसको हम एक सिलाई से इस पर फिक्स कर देंगे। इस पर हम यहाँ सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे जॉइंट कर दिया है। अब ये हमारा डायपर इस तरह से रेडी है। अब इसे इस तरह से फोल्ड करने के बाद इस पर हम ये वेलक्रो लगाएंगे। चाहे तो आप बटन भी लगा सकती हैं, लेकिन मैंने वेलक्रो का यूज़ किया है यहाँ पर। बच्चों की कमर के हिसाब से जितनी दूरी पर चाहें इसे आप लगा लें। वैसे तो मैंने बार बार ये बताया है कि आप अगर बेल्ट में लास्टिक लगाना चाहें तो लगा सकती हैं, जिससे बच्चों की कमर में ये बिल्कुल फिट बैठेगा। और इस तरह से बिना लास्टिक का बनाना है तो आपको अपने बच्चों की कमर नाप के उनकी साइज़ का बेल्ट बनाना होगा। तो इस तरह से देखिए मैंने वेलक्रो लगा करके इस डायपर को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। इस तरह से कपड़े को लगा करके आपको बच्चे को लगाना है और यूज़ करने के लिए ये रेडी टू गो है। आप चाहें तो इस तरह का डायपर घर पे बना सकती हैं, बहुत ही ईजिली बन जाता है, बहुत ही ईजी तरीका है इस डायपर को बनाने के लिए। तो इस डायपर को अगर आपको अपने बच्चों के हिसाब से बनाना हो तो सिंपल सा तरीका है कि आप अपने बच्चों की कमर नाप लें और नीचे का जो आसन होता है उसे नाप लें, तो आपको बच्चों के डायपर बनाने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी कि क्या लंबाई क्या चौड़ाई रखें। अक्सर लोगों के कमेंट आते हैं कि मैम ये डायपर कितने साल के बच्चों के लिए है, तो सिंपल सा है कि आप बच्चों के नेकर से नाप ले लें या बच्चों को खुद नाप करके बना लें, क्योंकि बच्चों की साइज़ भी अलग-अलग होती है। भले ही वो दो साल के हों लेकिन कोई बच्चे हेल्दी होते हैं, कोई बच्चे बहुत नॉर्मल होते हैं। तो इसलिए आप अपने बच्चों का नाप खुद से लें। अगर बच्चों का नाप लेने में दिक्कत है तो जो बच्चों का नेकर जो सही साइज़ का हो उस नेकर से आप नाप लेकर के ईज़िली बना सकती हैं। तो आई होप कि आज की babydiaper की वीडियो आपको अच्छी से समझ आ गई होगी और उम्मीद है कि वीडियो पसंद भी आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।